कल के दिन के लिए मैं आप लोगों को ज़बरदस्त अपडेट बताऊंगा। क्या है ये अपडेट, मैं वो आप लोगों को आगे बताऊंगा। कल के दिन क्या है, Bank Nifty का एक्सपायरी है, तो Bank Nifty के अंदर जीरो टू हीरो का सेटअप कौन सा लेवल से बनेगा, गैप अप पर एंट्री किस तरीके से लेना है, गैप डाउन पर एंट्री किस तरीके से लेना है और फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री किस तरीके से लेना है, कहाँ पर कॉल बाय करना है, कहाँ पर पुट बाय करना है और कहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना है, सभी चीज़ों को जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। जिन लोगों को मेरा वीडियो ज़रा सा भी इंफॉर्मेटिव लगे तो भाई मेरे लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन के नोटिफिकेशन पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ज़रूर क्लिक कर लें। तो पहले हम देखेंगे निफ्टी फिफ्टी का चार्ट और उसके बाद हम जाएंगे Bank Nifty के चार्ट के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है और यहाँ पर जो टाइम फ्रेम लगा हुआ है पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। जैसा कि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर कहा था, एग्जैक्ट आप लोग देख सकते हैं इसी लेवल से क्या लिया गया है, रजिस्टेंस लिया गया है, वो भी दो दो बार यहाँ से क्या लिया गया है, रजिस्टेंस लिया गया है। देखिए यहाँ पर कोई भी तुक्काबाजी नहीं चलेगा। अगर आप लोग यहाँ पर तुक्काबाजी करने आए हो, जब तक आप लोग लॉजिक को नहीं समझोगे इस मार्केट से एक रुपया भी नहीं बना पाओगे। अब आप लोगों को कल के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर कैसे कामकाज करना है, लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना। अब जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो इम्पोर्टेंट रजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है भाई मेरे ये वाला लेवल, जो कि लेवल है पच्चीस हज़ार एक सौ तैंतालीस का। मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा पच्चीस हज़ार दो सौ चौदह का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद अप्रोक्सीमेट एक से लेकर के दो घंटा तक इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब ये रेंज यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हो। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 15 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा पच्चीस हज़ार इकहत्तर का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल होगा जहाँ से हमें बाउंस बैक लेते को दिख सकता है। तो यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। अब मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और फ्लैट खुलने के बाद अप्रॉक्सीमेट दो घंटा तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब ये रेंज ब्रेकआउट कर देती है या तो फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं।
अब मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल निकल के आ रही है आप लोगों के सामने है, चौबीस हज़ार नौ सौ इक्कीस का लेवल है। अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और ये जो पहले का लो होगा अगेन इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा चौबीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। दूसरा कंडीशन क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद अप्रॉक्सीमेट दो घंटा तक इस लेवल के नीचे इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब ये रेंज यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद एक घंटा इस लेवल के नीचे इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, अगेन यहाँ से रिट्रेसमेंट ले लेती है और यहाँ पर इस तरीके का पैटर्न बनाती है जिसे हम कहते हैं डब्लू पैटर्न। जब इसके नेकलाइन को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हो। अब चलो बात कर लेते हैं वो कौन सा अपडेट होगा कल के दिन के लिए आप लोगों को जो जैकपॉट लग सकता है ट्रेड के अंदर। तो बिल्कुल ध्यान से सुन लेना, अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है चौबीस हज़ार नौ सौ इक्कीस का, बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है और 45 मिनट के अंदर अंदर अगर इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इस तरीके का पैटर्न बनाती है जिसे हम कहते हैं हायर हाई, उसके बाद आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हो जब इसके नेकलाइन को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी और आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बड़ा जैकपॉट लग सकता है कल के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर। ध्यान में रखना, अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और एक रेंज के अंदर अगर कामकाज करती है तो आप लोगों को यहाँ पर कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। अब चलिए अब हम चलते हैं Bank Nifty के चार्ट के ऊपर। अब आप लोगों के सामने Bank Nifty का चार्ट है और कल के दिन क्या है, Bank Nifty का एक्सपायरी है, तो लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना और मैं आप लोगों को अपडेट भी बताऊंगा Bank Nifty के अंदर, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा जैकपॉट लग सकता है। जी हाँ, तो देखिए अब जो Bank Nifty के अंदर जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है इक्यावन हज़ार चार सौ ग्यारह का। मान लो कि अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है ज़रा ध्यान से सुन लेना। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद 30 मिनट के अंदर अंदर जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा इक्यावन हज़ार पाँच सौ तैंतीस का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल होगा जहाँ से हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो।
दूसरा कंडीशन क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद अप्रोक्सीमेट दो घंटा तक इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब ये रेंज ब्रेकआउट कर देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हो। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या रह सकती है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला पाँच मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा इक्यावन हज़ार तीन सौ पचपन का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो। ध्यान में रखना यहाँ पर छोटा सा स्कैल्पिंग हो सकता है। अब मान लो कि अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और फ्लैट खुलने के बाद फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट आवर के टाइम पर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं और बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अब मान लो कि अगर कल के दिन Bank Nifty से लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है इक्यावन हज़ार का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है गौर से सुन लेना। गैप डाउन खुलने के बाद 30 मिनट के अंदर अंदर अगर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और ये जो पहले का लो होगा अगेन इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा पचास हज़ार आठ सौ चौरासी का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद अप्रॉक्सीमेट एक से लेकर के दो घंटा तक इस लेवल के नीचे इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब ये रेंज यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद दो घंटा तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करेगी और उसके बाद जब इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है अगेन यहाँ से इस तरीके का पैटर्न बनाती है या तो फिर इस तरीके का पैटर्न बनाती है जिसे हम कहते हैं हायर हाई और इसे हम कहते हैं डब्लू पैटर्न। जब इसके नेकलाइन को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि लेवल होगा इक्यावन हज़ार दो सौ बावन का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। अब जान लेते हैं क्या है अपडेट कल के दिन के लिए, तो बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर खुल जाती है, जो कि लेवल आप लोगों के सामने है इक्यावन हज़ार उनहत्तर का, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है और उसके बाद एक घंटा तक इस लेवल के नीचे इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हो और बढ़िया जैकपॉट देखने को मिल सकता है कॉल के अंदर। तो अब चलो बात कर लेते हैं जीरो टू हीरो का सेटअप कब बनेगा, तो बिल्कुल ध्यान से सुन लेना।
बारह बजे से लेकर के दो बजे के बीच में इक्यावन हज़ार पाँच सौ के लेवल पर मिलती है Bank Nifty. और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर पैंतालीस से लेकर के पचपन रुपये तक की दिखाई दे, उसे आप लोग जीरो टू हीरो कॉल के लिए प्लान कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है। या फिर बारह बजे से लेकर के दो बजे के बीच में इक्यावन हज़ार आठ सौ के लेवल पर मिलती है Bank Nifty. और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर पैंतालीस से लेकर के पचपन रुपये तक की दिखाई दे, उसे आप लोग जीरो टू हीरो कॉल के लिए प्लान कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है। तो आशा करता हूँ सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो जरा सा भी इंफॉर्मेटिव लगे तो भाई मेरे लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।